हेलो मित्रों, jai mata di. मित्रों, नवरात्र के दिनों में अगर आप इन उपायों को करते हैं जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो आपकी जो भी इच्छा है और जो अधूरी रह गई है, जैसे कि व्यापार में बढ़ोतरी, नौकरी पैसे में आपकी सफलता नहीं मिल रही, आपको जल्दी नौकरी नहीं मिल पा रही है, नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा, तो आज की बताई गई ये कुछ उपायों को ज़रूर करें। आप इन नौ दिनों में इनमें से कोई एक भी उपाय अगर आप करते हैं तो आपको जल्द ही अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं आज का। दोस्तों, शारदीय नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। इसके साथ ही देवी माँ को खुश करने के लिए कई उपाय भी किए जाते हैं। नवरात्रि में माँ दुर्गा की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। कई लोग व्रत भी रखते हैं। इस नवरात्रि यदि आप देवी माँ को खुश करना चाहते हैं तो नवरात्रि के दिनों में पान के पत्ते के दस सटीक, सरल और अचूक उपाय करें। तो आइए जानते हैं वे सरल उपाय जो आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। नवरात्रि में मंगलवार के दिन हनुमान जी के सामने पान के पत्ते पर सिंदूर से श्री राम लिखकर उन्हें अर्पित करें। अर्पित करते समय एक चीज का ध्यान रखें कि हनुमान जी के चरणों में ना रखें। यह उपाय आपके कार्यों में आ रही सभी अड़चनें दूर कर देगा और जिंदगी में सुख, शांति और समृद्धि लाएगा। दूसरा है, गृह कलेश को हो रहा है या कोई परेशानी घर में हो तो नवरात्रि में नौ दिनों तक लगातार पान के पत्ते पर केसर रखकर दुर्गा स्रोत और दुर्गा जी की नामावली की पाठ करें। घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगेगा। नवरात्रि में सुबह ब्रह्मा मुहूर्त में चार से छः बजे के बीच माँ भुवनेश्वरी और सौभाग्य सुंदरी का ध्यान करें और पान के पत्ते की जड़ को घिसकर उसका तिलक करें। इस उपाय को करने से आपकी वाणी खूबसूरत और आपकी वाणी और भी खूबसूरत हो जाएगी और आकर्षण शक्ति में भी बढ़ोतरी होगी। नवरात्रि के शुरुआती पाँच दिनों में एक पान के पत्ते पर ही लिखकर माँ दुर्गा को अर्पित करें। इसके बाद महानवमी के बाद उन पांच पान के पत्तों को अपने पास रखने वाली जगह पर रख दें। इस उपाय को करने से दरिद्रता और घोर आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा।
व्यापार में सफलता प्राप्त करने के लिए नवरात्रि में नौ दिनों तक एक ही समय पर पान का बीड़ा माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर चढ़ाएं। आपको व्यापार में जरूर लाभ होगा। ध्यान रहे कि हर दिन एक निश्चित समय पर ही जाएं, वरना लाभ नहीं मिलेगा। नौकरी में प्रमोशन या वे फिर व्यापार में बढ़ोतरी करनी है और अगर आपकी अड़चने आ रही है तो नवरात्र में ये उपाय जरूर करें। पान के पत्ते के दोनों तरफ सरसों का तेल लगाएं और इसे माँ दुर्गा को अर्पित कर दें। इसके बाद पान के पत्ते को अपने सिर के पास रखकर सो जाएं। अगले दिन सुबह उठकर पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रख आएं। सभी बाधाएं दूर होगी और कार्य में प्रगति आएगी। तो दोस्तों, इन सिंपल से उपायों को कर कर आप अपनी आ रही आर्थिक तंगी, व्यापार में प्रमोशन, व्यापार में बढ़ोतरी को और अच्छा कर सकते हो। धन्यवाद।